हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी? मैं विवेक एक बार फिर से आप सभी साथियों का आपके अपने परिवार Exampur में हार्दिक स्वागत करता हूं। हम हैं Exampur कलम से क्रांति। साथियों, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड के द्वारा UP SI ASI confidential, SI confidential, ASI लिपिक और एएसआई लेखा के पदों पर 921 कुल पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी है। आज उसका विज्ञापन जारी कर दिया गया है। यह सिविल पुलिस वाली एसआई नहीं है, ये जो गोपनीय विभाग होता है पुलिस का ही लेखा विभाग होता है, अकाउंटेंट वाला, अकाउंट वाला, और जो लिपिक क्लर्क वाला विभाग होता है जो ये सैलरी वगैरह बनाते हैं, वो वाला डिपार्टमेंट है। तो मैं पूरी जानकारी आपको दूंगा, एग्जाम पैटर्न क्या है, सिलेबस क्या है। थोड़ी देर मुझ पर थोड़ा सा ध्यान देना, ठीक है साथियों। इसमें तीन तरह की पोस्ट आई हैं। एक पोस्ट का नाम एसआई, दो पोस्ट का नाम एएसआई। एसआई गोपनीय विभाग में कॉन्फिडेंशियल, एएसआई क्लर्क के जो सैलरी वगैरह बनाते हैं अकाउंटेंट, ये वाला डिपार्टमेंट है। कुल पद 921 है। पदों का मैं आपको विश्लेषण दिखा देता हूं। ये जो भर्ती बोर्ड के द्वारा ये जारी किया गया है उसमें, इसमें याद रखिएगा जो पुलिस उपनिरीक्षक गोपनीय, ये तीनों ही हालांकि समूह गै की भर्ती है, लेकिन जो एसआई वाला है ये ग्रेड पे बयालीस सौ है, लेवल छह, दो सौ अड़सठ पोस्ट है, और बाकी जो दोनों हैं ये ग्रेड पे अट्ठाईस सौ हैं। एक यूपीएसआई लिपिक, यूपीएसआई लेखा, इसमें लिपिक के चार सौ उनचास और अकाउंट वाले दो सौ चार पद हैं, तो कुल मिला के नौ सौ इक्कीस पद हैं, ठीक है भैया। और इसमें किस श्रेणी के कितने हैं वो भी इसमें अलग अलग बता रखा है। तीनों के, जैसे पुलिस उपनिरीक्षक के अनारक्षित के एक सौ चौदह हैं, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के पच्चीस हैं, दूसरे अन्य पिछड़ा वर्ग के इकहत्तर, अनुसूचित जाति के चौवन, अनुसूचित जनजाति के चार। इसी तरह लिपिक वाले में जो है इसमें आप देखेंगे कि जनरल एक सौ छियासी, ईडब्ल्यूएस तैंतालीस, ओबीसी एक सौ बीस, एससी तिरानवे, एसटी सात, और जो पुलिस सहायक उपनिरीक्षक है इसमें जनरल अठासी, आर्थिक रूप से कमजोर उन्नीस, अन्य पिछड़ा वर्ग तिरपन, अनुसूचित जाति के बयालीस, अनुसूचित जनजाति के आ, क्या नाम है जीरो दो, मतलब दो पद हैं। ये महिला पुरुष दोनों के लिए भर्ती है। महिलाओं के लिए उनकी श्रेणी में याद रखिएगा बीस परसेंट पद आरक्षित हैं। जैसे आप देखेंगे लगभग चार के करीब महिलाओं के लिए ये ईडब्ल्यूएस में इस प्रकार से अलग अलग श्रेणी में बीस परसेंट पद किसके लिए, महिलाओं के लिए। तो महिला पुरुष दोनों के लिए भर्ती। इसमें आगे मैं बताऊं, आयु एक जुलाई दो हज़ार तेईस को काउंट हो रही है। अगर आप जनरल वर्ग से हैं तो इक्कीस से अट्ठाईस वर्ष, महिला है या पुरुष है इक्कीस से अट्ठाईस वर्ष। यदि आप यूपी के मूल निवासी हैं, एससी एसटी ओबीसी हैं, तो आपको पांच वर्ष की ऊपरी सीमा में छूट मिलेगी, तो अठारह से तैंतीस आयु हो गई, ठीक है भैया। उसके बाद में फॉर्म सात जनवरी से भरे जाएंगे, चार सौ रुपए इसका शुल्क है मात्र।
इसमें जो हाइट है ये एक ऐसी भर्ती है जिसमें रनिंग नहीं है, याद रखिएगा। बाकी पुलिस में लगने के लिए दौड़ना पड़ता है, इसमें कोई दौड़ना नहीं है। इसमें हाइट है जनरल कैटेगरी के लिए SC, schedule caste, OBC, WS, पुरुष है तो एक सेंटीमीटर, महिला है तो 150 सेंटीमीटर। हाँ, पुरुष की चेस्ट अर्थात छाती का मापन भी होगा, बिना फुलाव के 77, फुला के बयासी। अगर एसटी वर्ग के पुरुष हैं तो एक सौ छप्पन, एसटी वर्ग की महिलाएं तो एक सौ पैंतालीस, एसटी वर्ग को थोड़ी सी एक्स्ट्रा छूट दी गई है। अब आ जाता है प्रोसेस। सबसे पहले इसमें 400 नंबर का रिटन एग्जाम है ऑनलाइन, चार सब्जेक्ट आएंगे, 50-50 क्वेश्चन, सही के लिए दो नंबर। फिर साथ ही डीवी और ऊंचाई है, इसमें डीवी के बाद में दौड़ नहीं है, टाइपिंग और स्टेनो ये केवल क्वालिफाइंग है। टाइपिंग और शॉर्ट हैंड वगैरह जो होता है ये केवल क्वालिफाइंग है, याद रखिएगा क्वालिफाइंग। और इसमें मेडिकल है, चिकित्सा, उसके बाद में ज्वाइनिंग। अगर मैं इसकी आपको रिटर्न की प्रक्रिया बताऊं तो 200 क्वेश्चन, हर एक क्वेश्चन दो मार्क का, 400 नंबर में से मेरिट लगेगी। चार सब्जेक्ट होंगे, मैथ, रीजनिंग, हिंदी, जीके। मैं हिंदी के साथ कंप्यूटर भी होगा, हिंदी कंप्यूटर एक सब्जेक्ट है, मैथ, रीजनिंग, जीके। 50-50 क्वेश्चन हर एक सब्जेक्ट के, चार सब्जेक्ट होंगे, 200 क्वेश्चन, एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा, ढाई घंटे का पेपर होगा ऑनलाइन, लेकिन इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, दौड़ नहीं है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। एक समस्या क्या है इसमें, प्रत्येक सब्जेक्ट में से आपको नॉर्मलाइज करके 35% नंबर लाने अनिवार्य हैं और ओवरऑल आपको 40% नंबर आने अनिवार्य हैं। ठीक है भैया। अब इसमें आपको अगर मैं इसकी थोड़ी सी शैक्षिक योग्यता के बारे में प्रकाश डालूं कि इसकी शैक्षिक योग्यता क्या है, तो आप ध्यान दीजिएगा। शैक्षिक योग्यता में बहुत इंपॉर्टेंट क्या है, तीनों जो इसमें पद हैं उनके लिए अलग-अलग योग्यता मांगी है। दो के लिए तो सेम टू सेम है, एक के लिए जो लेखा अकाउंटेंट वाली होती है उसके लिए थोड़ी सी अलग है, तो आप इसका वो देख लीजिए, फिर मैं आपको इसका सिलेबस वगैरह दिखा दूंगा। यदि आप यूपी पुलिस उप निरीक्षक में गोपनीय पद पर फॉर्म भर रहे हैं तो याद रखिएगा आपको ग्रेजुएशन होना चाहिए, किसी भी ग्रेजुएट हो आप, स्नातक हो किसी में, BCA, BA, M, BBA, BCom, BTech, कुछ भी। और दूसरी चीज, इसमें कम से कम 25 शब्द प्रति मिनट, मिनट की गति से हिंदी टाइपिंग और 30 शब्द 30 वर्ड्स प्रति मिनट की गति से इंग्लिश टाइपिंग, 80 शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी स्टेनोग्राफी होनी चाहिए आपकी। यह केवल क्वालिफाइंग है। और भारत सरकार के डोइक ओ लेवल का या तो सर्टिफिकेट या उसके लेवल का, जैसे बीसीए किया हो या एक साल का कोई कंप्यूटर का कोर्स किया हो, बीटेक की हो, बीएससी की हो कंप्यूटर से, इस तरह के डोइक ओ लेवल के समकक्ष होते हैं वो। लिपिक के पद के लिए भी सेम टू सेम है, जैसा कि वही ग्रेजुएट 25 शब्द प्रति मिनट हिंदी, 30 शब्द प्रति मिनट इंग्लिश, और लेकिन इसमें जो लिपिक है इसमें स्टेनोग्राफी नहीं मांगी है, इसमें एक ओ लेवल या ओ लेवल के समकक्ष। और जो ये लेखा अकाउंट वाली है इसमें या तो कॉमर्स से स्नातक हो या फिर अकाउंटेंसी से परास्नातक, मतलब पोस्ट ग्रेजुएट, या सरकार द्वारा उसके समकक्ष कोई। पंद्रह शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी टाइपिंग और ओ लेवल। तो केवल ऐसा ही गोपनीय में आपको श्रुत लिखी मांगे, मतलब टाइपिंग के साथ साथ आपसे स्टेनोग्राफी मांगी है, बाकी लिपिक के और उसमें कुछ नहीं मांगा है, केवल हिंदी टाइपिंग, इंग्लिश टाइपिंग लिपिक में। और जो ये लेखा वाला है इसमें तो केवल हिंदी टाइपिंग मांगी है, लेकिन इसमें कॉमर्स वाले भर सकते हैं। चलिए भैया, जिस दिन आवेदन की लास्ट तिथि है उस दिन तक आपके पास सारे रिजल्ट होने चाहिए। अगर आप फाइनल ईयर में तब आप ऐसे फॉर्म नहीं भर सकते अगर आपका रिजल्ट नहीं आया है। इक्कीस से अट्ठाईस आयु मैं आपको पहले बता चुका हूं। अब इसमें मैं आपको बताना चाहूंगा कि सिलेबस और इसका जो आपका भर्ती की प्रक्रिया है वो ध्यान दीजिएगा। इसमें बहुत ही सिंपल सा है, चार सब्जेक्ट आपसे पूछ रहा है, चारों में इसमें आपको बता रखा है उसने कि ढाई घंटे का पेपर होगा, ऑनलाइन लिखित परीक्षा होगी चार सौ अंकों की और चार सब्जेक्ट होंगे, हिंदी और कंप्यूटर के सौ अंक मतलब पचास क्वेश्चन आएंगे, सामान्य जानकारी और करंट अफेयर एक प्रकार से सौ अंक, मैथ्स संख्यात्मक मानसिक योग्यता सौ अंक, और जो रीजनिंग है वो भी हंड्रेड अंक, मतलब सबके पचास पचास क्वेश्चन, क्योंकि दो सौ क्वेश्चन बोल रखा है ना कि जिसमें कुल दो सौ प्रश्न होंगे तो पचास पचास आएंगे चारों के, हर एक के लिए दो नंबर, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, लेकिन प्रत्येक सब्जेक्ट में पैंतीस परसेंट और ओवरऑल आपको चालीस परसेंट नंबर लाने होंगे। एक से ज्यादा पालियों में होता है तो नॉर्मलाइजेशन होगा, ये सब कुछ भी आपको बता रखा है। अब इसमें हाइट और वो तो मैंने आपको पहले बता दी। इसमें एक चीज सबसे मस्त क्या है कि आपको इसमें जो भी ये आपका नाप तोल है उसके बाद में सीधा कंप्यूटर टंकण, जो तीसरा स्टेप होगा, पहले क्या होगा आपकी रिटन एग्जाम, फिर आपकी डीवी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नाप तोल, और फिर होगा आपका कंप्यूटर टाइपिंग, और जो आशुलिपि परीक्षा जो आपकी साथी स्टेनोग्राफी की परीक्षा है गोपनीय वाली, क्योंकि बाकी में केवल टाइपिंग है, उसके बाद में फिर आपकी फाइनल मेरिट लगेगी, फिर चिकित्सा। अब आ जाता है कि सर इसका सिलेबस और दिखा दीजिए, तो मैं आपको सिलेबस दिखा रहा हूं, और सिलेबस दिखाने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं एक चीज बहुत अच्छे से कि यह बिल्कुल कांस्टेबल वाला सिलेबस है, कुछ भी ऐसा नहीं है कि इसमें सिलेबस में बहुत बड़ी चीजें हों। जैसे कांस्टेबल का सिलेबस है सेम टू सेम आपको मिलेगा। जैसे आप हिंदी और कंप्यूटर का देखोगे, कंप्यूटर थोड़ा इसमें एक्स्ट्रा हो गया है, बाकी सब कुछ सेम है। हिंदी में वही जो कांस्टेबल का सिलेबस होता है, हिंदी अन्य भारतीय भाषाएं, व्याकरण के सारे टॉपिक, रस छंद अलंकार, प्रसिद्ध कवि रचनाएं, पुरस्कार विविध, कुछ भी ऐसा नहीं है जो अलग हो, सेम टू सेम। बाकी ये अठारह टॉपिक कंप्यूटर के बेसिक से लेकर history, algo, computer abbreviation, Microsoft Office, basic knowledge, shortcut, ये सारे के सारे आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, टेलीग्राम में विवेक सर नोट्स, उस पर आपको मैं पूरा डाल दूंगा, तो आप एक बार ये पूरा पढ़ लेंगे। ये कंप्यूटर का सिलेबस है, बहुत सिंपल सा। फिर जीके में देखोगे तो वही इतिहास, संविधान, भूगोल, उत्तर प्रदेश जीके, पर्यावरण, नगरीकरण, भारत का भूगोल, उत्तर प्रदेश की शिक्षा, राजस्व, पुलिस प्रशासन, आंतरिक सुरक्षा, मानवाधिकार, भारत के पड़ोसी देश, सेवा, वस्तु एवं सेवा कर, जीएसटी, पुरस्कार सम्मान, साइबर क्राइम, करंट अफेयर, अंतर्राष्ट्रीय संगठन, रेल बजट का सामान्य बजट में विलय, सिंधु जल समझौता, अनुसंधान खोज, देश राजधानी मुद्राएं, महत्वपूर्ण दिवस, social media, internet banking, digital भुगतान। बहुत ही कुछ टॉपिक कांस्टेबल से एक्स्ट्रा है, बाकी कुछ नहीं। सेम टू सेम जो इसका मैथ का सिलेबस है वो भी बिल्कुल सेम टू सेम है। संख्या पद्धति, सरलीकरण, दशमलव भिन्न, S F, LCM, ratio, proportion, profit loss, percentage, simple compound interest, partnership, average, time distance, time work, mensuration, table graph, arithmetical component, कुछ भी अलग नहीं है। आप जानते हैं कि यूपी पुलिस में क्या है कि मैथ वाले पोर्शन में ही कुछ टॉपिक रीजनिंग के होते हैं, लेकिन ये काउंट मैथ में होते हैं, काउंट मैथ में होते हैं, जैसे logical diagram, symbol relationship, interpretation, प्रत्यक्ष ज्ञानबोध, word formation, word and alphabet analogy, letter number series, common sense test, direction test, logical interpretation of data, argument, ये सब कुछ। जो तीसरा इसमें जो चौथा सब्जेक्ट रीजनिंग, वो भी तीन भागों में बटा है। एक तो आपकी मानसिक अभिरुचि कि आप इस जॉब के लिए कितने लायक हैं, उसमें रुचि देखने के लिए अपराध नियंत्रण, कानूनी शांति व्यवस्था, सांप्रदायिक सद्भाव, जनहित, व्यावसायिक सूचना, पुलिस प्रणाली, पुलिस मुद्दे, मानसिक दृढ़ता, व्यवसाय के प्रति रुचि, अल्पसंख्यक और अल्प अधिकार वालों के प्रति संवेदनशीलता और लैंगिक संवेदनशीलता। बुद्धि लब्धि में प्योर रीजनिंग आती है, relationship analogy, spotting out error, dissimilarity, series completion, coding decoding, direction, blood relation, alphabet series, time sequence, Venn diagram, इस तरह के आपके क्वेश्चन आ जाते हैं, ऑर्डर में अरेंज करना। और तीसरा जो रीजनिंग के अंदर तीसरा पोर्शन है वो analogy, similarity, difference, space visualisation, problem solving, विश्लेषण, judgement, decision making, visual memory, relationship concept, verbal figure classification, abilities to deal with abstract ideas. मतलब ये प्रीवियस ईयर में से आपको कांस्टेबल एसआई में जो आया है वो सब कुछ, ये लास्ट भर्ती 2021 में आई थी, तो प्रीवियस ईयर में मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो ये हो जाता है इसका सिलेबस। तो इसका सिलेबस कुछ ऐसा नहीं है कि अलग हो, बहुत ही सिंपल कांस्टेबल जैसा सिलेबस है, लेकिन जॉब एसआई की है। तो आपको बहुत फायदा इसमें, क्योंकि मूल विधि वगैरह नहीं पढ़ना, बिना मूल विधि पढ़े, बिना दौड़ मारे एसआई बनना जबरदस्त नौकरी है। इसकी तैयारी के लिए आपको क्या करना है, इसकी तैयारी के लिए मैं बता दूं आपको UP SI exam पर ऑफिशियल एप्लीकेशन पर हमने एक यूपीएसआई के लिए भी परिश्रम निकाला है, जिसकी क्लासेस 8 जनवरी से शुरू करेंगे। 1 जनवरी तक खरीद लेते हैं 699 का, उसके बाद 999 का। 8 जनवरी से क्लासेस है, 7 जनवरी को उसका टाइम टेबल आएगा, बेस्ट टीम दूंगा। एक चीज मैं आपको और अच्छे से बता रहा हूं, ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग।
ये जो वीडियो देख रहे हो इसी के डिस्क्रिप्शन में ये परिश्रम का लिंक है, विवेक सर नोट्स वाले टेलीग्राम चैनल का लिंक है। और आप जल्दी से जल्दी सूचना चाहते हैं जॉब के बारे में, पुलिस की भर्तियों के बारे में, तो मेरे व्हाट्सएप चैनल का भी लिंक है, उसको जरूर सब्सक्राइब कर लें। बाकी यूट्यूब के माध्यम से फ्री क्लासेस की भी हम लोग देखेंगे कि क्या प्रैक्टिस इत्यादि आपको करा सकती है। बहुत से लोग एज में छूट की बात करेंगे, उसके लिए भी हम प्रयास करेंगे। बाकी आप सब लोग पढ़िए, मेहनत कीजिए। कोई परेशानी कुछ फॉर्म वगैरह की जब आएगी तब बताऊंगा। कोई और चीज से रिलेटेड जानना चाहती हो, डोई को लेवल की कौन सी समकक्ष डिग्रियां हैं, तो वो सब मैंने वीडियो बनाई है, वो सब आप देखिएगा। वीडियो बनाऊंगा, जैसे बीसीए किया हो, बीएससी किया हो, वो सब आपके काम आएंगे। तो परिश्रम से जरूर जुड़ना, मेहनत करना, बढ़िया नौकरी है, बिना दौड़ मारे, दौड़ी नहीं है, सोचो ऐसा ही बनोगे, ऐसा ही बनोगे। मूल विधि भी नहीं पढ़नी, मजा है ना। संविधान भी उतना डीप नहीं पढ़ना, कांस्टेबल लेवल का पढ़ना है। तो तैयारी कीजिए, नॉर्मल तैयारी से भी आपका निकलेगा, बट कंपटीशन ज्यादा है क्योंकि नौ सौ इक्कीस वैकेंसी है। और इसमें क्योंकि ओ लेवल वगैरह होता है तो सभी लोग फॉर्म नहीं भर पाते, फॉर्म की संख्या कम रहती है। तो सभी लोग जुड़िएगा परिश्रम से एसआई में, तैयारी करेंगे, मेहनत करेंगे। जय हिंद।